हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपके साथ एक बहुत अच्छी वैकेंसी शेयर करने जा रहा हूँ जो कि फ्रेशर्स के लिए है। इस वीडियो में हम सब कुछ डिटेल में देखने वाले हैं, कैसे आपको करना है, अप्लाई करना है, क्या लास्ट डेट है, क्या इनका सिलेक्शन प्रोसेस है। तो इस वीडियो को फुल देखिएगा और आपको ये वीडियो पसंद है तो अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलिए देखते हैं क्या है वैकेंसी। तो दोस्तों ये है vacancy General Insurance Corporation of India में, एक गवर्नमेंट इंडियन कंपनी है। स्केल वन ऑफिसर्स की वैकेंसी है यहाँ पे। ये अपने बारे में बता रहे हैं कि eleventh largest reinsurance company in the world with network in India and abroad. मतलब दुनिया की ग्यारह बड़ी कंपनियों में ग्यारहवां स्थान है इसकी री इंश्योरेंस कंपनी में। ये बता रहे हैं कि ये looking for graduates and post graduates. जो नंबर ऑफ वैकेंसी है फोर्टी फोर ऑफिसर्स की है और जो पोस्ट है असिस्टेंट मैनेजर का है, स्केल वन ऑफिसर, और ये हेड ऑफिस के लिए हायर कर रहे हैं बाद में, जो कि इनका मुंबई में है, और बाद में आपको इंडिया में जो कहीं भी ऑफिस है वहाँ पे आपको पोस्टेड किया जा सकता है। तो यहाँ पे लिख भी दिया इन्होंने, candidates desirous of making career in Mumbai may only apply. यानी इसका कहने का इनका मतलब ये है कि इनिशियली तो आपको मुंबई में ही अपॉइंट किया जाएगा, लेकिन बाद में ऑल ऑल ओवर इंडिया आपको कहीं भी इनके ऑफिस में ट्रांसफ़र किया जा सकता है। तो number of vacancy forty four officer, assistant manager scale one का है। देखते हैं डेट्स क्या है, इंपॉर्टेंट डेट्स पहले बता रखे हैं। रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है ग्यारह मार्च से, यानी कल से ही रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट है अप्लाई करने का twenty ninth March two thousand twenty one. Payment of application fee eleventh March two thousand twenty one से twenty ninth March two thousand twenty one तक आप कर सकते हैं। जो टेंटेटिव डेट इन्होंने ऑनलाइन एग्जामिनेशन का बता रहा बता रखा है नाइन्थ मई, यानी आप मान के चलिए कि फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक ऑफ मई में ये एग्जाम लेंगे। कॉल लेटर आप डाउनलोड कर सकते हैं एग्जाम से दस दिन पहले, और रिक्रूटमेंट से पहले ये ट्रेनिंग भी देंगे कि इनका एग्जाम कैसा होगा S C, S T, O B C, P W D candidates के लिए, जो कि छब्बीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से उनतीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक होने वाला है। आपको अप्लाई सिर्फ ऑनलाइन मोड से ही कर सकते हैं, कोई और मोड एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। तो देखते हैं, पहले बता रखे हैं कि किस किस स्ट्रीम में इनकी वैकेंसी है, कितना पोस्ट है और क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है। तो पहली जो है फाइनेंस के लिए जॉब है, वहाँ पे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की रिक्वायरमेंट है। नंबर ऑफ वैकेंसी फिफ्टीन है और यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि ग्रेजुएट हो किसी भी डिसिप्लिन से, अगर आप जनरल ओ बी सी हैं मिनिमम मार्क्स आपको सिक्सटी परसेंट ग्रेजुएशन में होना चाहिए और एस सी एस टी के लिए फिफ्टी फाइव परसेंट। इसके साथ साथ आप जो फाइनल एग्जामिनेशन है सी ए इंस्टीट्यूट का वो भी पास किया, मतलब कहने का मतलब आप आई सी ए आई के मेंबर हो, सी ए हो, क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट, और आप ग्रेजुएट हैं। ग्रेजुएट में sixty percent fifty five percent इनका इनका क्राइटेरिया है। प्लस ये बोल रहे हैं कि आपको अपना मेंबरशिप भी प्रोवाइड करना है, ताकि ऐसा ना हो कि कोई झूठ में बोल दे कि मैं सी ए हूँ और जॉब ले ले, तो ये उसको आई सी ए आई के पास वेरीफाई भी करेंगे, इसलिए ये आपका मेंबरशिप नंबर भी ले रहे हैं।
तो ये अच्छी चीज़ है जो लोग सीए हैं, ताकि कोई उनकी जगह कोई और नहीं फ्रॉड करके जॉब ले ले। एक वैकेंसी है जनरल की, वहाँ पे भी नंबर ऑफ पोस्ट पंद्रह है, फिफ्टीन। ग्रेजुएट्स चाहिए, वही क्राइटेरिया है, sixty percent general O B C के लिए, fifty five percent S C S T के लिए। फिर लीगल में वैकेंसी है चार, जो कि बैचलर्स डिग्री इन लॉ, यानी जो लॉ से बैचलर किए हुए हैं उनके लिए sixty percent fifty five percent का क्राइटेरिया इनका सेम है। फिर इनका इंश्योरेंस में वैकेंसी है दस, यानी नंबर ऑफ वैकेंसी टेन है। ग्रेजुएशन किसी भी डिसिप्लिन में हो, sixty percent general O B C, fifty five percent S T S C S T. Candidate should possess post graduate diploma degree in general insurance और risk management, life insurance, F triple I, F C I I. मतलब ग्रेजुएशन के साथ साथ आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट या डिप्लोमा की डिग्री होनी चाहिए। ये हम बता रहे हैं टोटल फोर्टी फोर वैकेंसी होगी। Can apply only for one stream, यानी आप सिर्फ किसी एक के लिए, आप सबके लिए नहीं कर सकते। ऐसा नहीं कि आप कोई दो दो के लिए कर दिया, आप जनरल के लिए भी कर दिए, सीए वाले के लिए भी कर दिए, तो आप किसी एक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जो आपका कट ऑफ डेट है, जो इनकी रिक्वायरमेंट मांगी है, वो सब रिक्वायरमेंट देखेंगे first February twenty twenty one को। और सारे कैंडिडेट के पास मस्ट पॉजेज कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी, यानी सीए के पास तो होता ही है, जो बाकी जहाँ पर ग्रेजुएट्स पोस्ट ग्रेजुएट मांगा है उनके लिए है। फिर यहाँ पे रिजर्वेशन का बता रहे हैं कितना सीट रिजर्व है। जनरल के लिए अठारह सीट है out of forty four, eighteen seat general के लिए है, एससी के लिए फाइव, एसटी के लिए फोर, ओबीसी के लिए फोर्टीन है, ईडब्ल्यूएस के लिए थ्री है एंड पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए दो है। तो ये रिजर्वेशन बता दिए इन्होंने कितनी रिजर्वेशन है वैकेंसी में। और देख लेते हैं एज क्राइटेरिया बता रहे हैं, इनका cut off date first February two thousand twenty one का लेके चल रहे हैं। Minimum twenty one year age है और मैक्सिमम थर्टी ईयर। ये बोल रहे हैं कि आपका जन्म दो फरवरी नाइनटीन नाइन्टी वन के पहले नहीं हुआ होना चाहिए या फर्स्ट फरवरी टू थाउजेंड के बाद नहीं होना चाहिए। इसके बीच आपका जन्म हुआ है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर आपको रिलैक्सेशन अपने कास्ट के अकॉर्डिंग मिल जाएगा यहाँ पे, जो हर जगह होती है गवर्नमेंट जॉब में। फिर भी एक चीज़ बता रहे हैं कि किसी भी रिलैक्सेशन के अनुसार आपकी एज फोर्टी फाइव ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। यानी जो नॉर्मली इन्होंने बताया कि twenty one year thirty year, लेकिन रिलैक्सेशन दे रहे हैं उसमें भी आपको फोर्टी फाइव ईयर ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और रिलैक्सेशन लेने के लिए सिर्फ ऐसा नहीं कि आपको ऑनलाइन क्लिक करना है, टिक करना है, आपको सर्टिफिकेट भी देनी है, यानी कोई झूठ ना बोले इसके लिए सर्टिफिकेट भी मांग रहे हैं। इमोलुमेंट्स एंड बेनिफिट्स की बात करें तो basic pay thirty two thousand seven nine five per month, scale of R S thirty two thousand seven ninety five to six hundred ten sixteen hundred ten. ये इनका जो बता रहे हैं total emolument about sixty five thousand per month होने वाला है। प्लस अदर बेनिफिट्स हैं जो कि new pension scheme, newspaper, internet allowances, leave travel subsidy, medical benefit, house furnishing allowance, household allowance, personal accident cover, ये सब बेनिफिट ये दे रहे हैं। ये बता रहे हैं the present lease accommodation limit at Mumbai is thirty thousand per month. ये बोल रहे हैं कि सिलेक्टेड कैंडिडेट्स को सबसे पहले मुंबई में ही अपॉइंट किया जाएगा और बाद में आपको इंडिया में कहीं भी any place in India and abroad जहाँ पर उनको ज़रूरत हो आपको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यानी इनिशियली आपको मुंबई में ही ये अपॉइंट करेंगे। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो ऑनलाइन टेस्ट होगा, फिर जी डी होगा, इंटरव्यू होगा, मेडिकल एग्जामिनेशन होगा और इन चारों को मिलाकर यानी online test, G D, interview, medical examination, total marks होगा टू हंड्रेड। ऑनलाइन एग्जामिनेशन के टेंटेटिव बता रहे हैं first week of May twenty one. जो सेंटर्स हैं आप अपने चॉइस से जो अपने नज़दीकी सेंटर इन सारे में से कोई चूज कर सकते हैं। इतनी सारी सेंटर की लिस्ट दी हुई है इन्होंने। और ये टेस्ट के बारे में बता रहे हैं क्या क्या है इनका सिलेबस होगा, कैसे होगा, तो देख लेते हैं थोड़ा सा रिटन टेस्ट के बारे में क्या मांग रहे हैं। जो स्पेशलिस्ट यानी जो सीए के लिए था वहाँ बोल रहे हैं टेक्निकल एंड प्रोफेशनल नॉलेज जो आपकी सीए की होती है, टैक्स, ऑडिट, अकाउंट्स, इन सबसे आपका फोर्टी पर फोर्टी मार्क्स का क्वेश्चन होगा, जो कि नंबर ऑफ क्वेश्चन भी फोर्टी होंगे। फिर रीजनिंग होगा, इंग्लिश लैंग्वेज के इंग्लिश ग्रामर वोकेबुलरी का पेपर होगा, जनरल अवेयरनेस का ट्वेंटी मार्क्स का होगा, numerical ability and computer literacy का होगा एंड इंग्लिश लैंग्वेज का होगा। तो पेपर कुछ खास नहीं है, सिंपल ही इनका वन फिफ्टी मार्क्स का। एंड जनरल स्ट्रीम के लिए जो बाकी सब उसके लिए तो है reasoning ability forty, reasoning twenty, English language twenty five, G A twenty and numerical ability computer fifteen, essay precises thirty का। फिर बोल रहे हैं मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो ऑनलाइन टेस्ट का होगा sixty percent general O B C के लिए and fifty percent S C S T के लिए होगा। और ओवरऑल यानी ऑनलाइन टेस्ट, जी डी सब कुछ मिलाकर, इंटरव्यू मिलाकर भी आपका two hundred out of two hundred sixty percent आपको क्वालिफाइंग मार्क्स होगा जनरल ओ बी सी के लिए, fifty percent S C S T के लिए। Part B and C examination जो है वो सब सारे कैंडिडेट के लिए सेम होगा। अगर आप कोई रॉन्ग आंसर करते हैं तो उसके लिए पेनल्टी यानी माइनस मार्किंग भी है पॉइंट टू फाइव का, one by four of marks. Test bilingual होगा इंग्लिश और हिंदी में भी, तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी लैंग्वेज हो आप सुटेबल आप चूज कर सकते हैं जिसमें आप अच्छे हैं। फिर ये देख लेते हैं कि इनका फी वगैरह कितना है।
बता रहे हैं नॉन रिफंडेबल अमाउंट है एट फिफ्टी का plus G S T eighteen percent. तो दोस्तों आप वैकेंसी को अप्लाई करने से पहले इस Notification को पूरे अच्छे से पढ़ लें कि आप एलिजिबल हैं या नहीं, कहीं ऐसा ना हो कि आप फिल कर दें फिर आपको बाद में पता चला आप एलिजिबल ही नहीं है, तो ये नॉन रिफंडेबल है, आपका पैसा फिर वेस्ट हो जाएगा। तो मैं इसकी लिंक दे देता हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप Notification एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए। बस यहाँ पे ये बता रहे हैं स्टेप्स फॉर अप्लाइंग, तो इसकी अप्लाई करने की भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ, आप वहाँ से जाके अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.